मैं वही तो कह रही हूं।
इससे पहले मैं कीर्ति भाई के पास आऊं और सौरभ मालविया का रुख करूं, एक बार फिर से मैं लेकर चलती हूं जरा दर्शकों को शाजिया इल्मी के पास।
धन्यवाद।
शाजिया, यहां पर एक बड़ा वैलिड पॉइंट है जो अलका लांबा की तरफ से रखा जा रहा है कि साहब एक तरफ है प्रताप सिम्हा, वो सांसद जो पास जारी करते हैं, उन पर कोई एक्शन नहीं है, वो अभी भी बने हुए हैं अपने पद पर भी और उनको किसी तरीके का कोई निलंबन वगैरह भी नहीं हुआ है। और वहीं दूसरी तरफ विपक्ष के पंद्रह सांसद, एक राज्यसभा और चौदह लोकसभा, और उनको पूरे सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है। मतलब ये क्या हो रहा है?
क्या आप देखिए, आप जानते हैं हाउस के क्या रूल्स हैं, जिस तरह का अनरूली बिहेवियर और चीखना चिल्लाना और जिस तरह से हंगामा हुआ उसके चलते ये है।
जी
दो बातों को हम लोग जोड़े ना, ये अलग बातें हैं। जो प्रताप, मुझे अब तो मैं पूरी तरह से कन्विंस्ड हूँ, मैंने बड़े ध्यान से सुना,
अच्छा, पास देकर संसद में
अलका
मैंने बड़े ध्यान से सुना
घुसपैठ
जी, अलका जी आपको
अलका जी की बात। मुझे खत्म
करना,
वो सुन रही थी आराम से,
करने दीजिए, बीस सेकंड, दस
ये इस पे कोई
आप भी प्लीज शाजिया
सेकंड, दस सेकंड।
नियम कानून नहीं है,
को सुन लीजिए, मैं दोबारा आपके
अलका जी
यहाँ सस्पेंड नहीं
पास
ने बहुत साफ
होना चाहिए
आ जाऊंगी।
कर दिया है, अलका जी ने बहुत साफ कर, मुझे दस सेकंड दीजिए, दस सेकंड, सिर्फ दस सेकंड।
अलका जी मैं आ जाऊंगी आपके पास एक एक करके, और देखिए बाकी मेहमान सब चुपचाप आप लोगों को सुन रहे हैं।
रोमाना जी दस सेकंड, रोमाना जी सिर्फ दस सेकंड, मैं बीच बोल रही थी कुछ, दस सेकंड
जी मैं आप ही के पास आ रही हूँ, आप ही के पास आ रही हूँ। शाजिया जी अपनी बात पूरी कर लीजिए, मैं उन्हें चुप करवा रही थी, आप ही के पास आ रही हूँ आराम से।
जी जी, सिर्फ दस सेकंड मुझे दीजिए। देखिए मैं पूरी, मुझे अब लगने लगा है, मैं पूरी तरह से कन्विंस्ड हूँ कि प्रताप सिन्हा जी ने जानबूझ के नहीं, बिना जांच पड़ताल के जो किया वो गलत किया, लेकिन जिस तरह से सहानुभूति जताई जा रही है इन लोगों के लिए, सिर्फ ये दर्शाने के लिए कि ये लोग त्रस्त थे सरकार से और कोई एजेंडा सेट करना चाह रहा है बेरोजगारी का, और तो मुझे साफ तौर पे लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो हमदर्दी है विपक्ष की, खासतौर से कांग्रेस पार्टी की, ये एक और कहानी बता रही है और मुझे लगता है इसकी जांच होनी चाहिए।
ठीक है,
क्यों इतनी हमदर्दी है इन लोगों से?
ठीक है,
अभी तो आप तो आपने तो प्रताप जी को बेवकूफ बनाकर भी ये लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं ना, चार लोगों को भेज सकते हैं।
नहीं वो वो सच तो तभी सामने आएगा ना जब प्रताप सिम्हा आएंगे सामने, उनसे सवाल जवाब किया जाएगा।
इसको लेकर मेरा शक यकीन है बदलता जा रहा है। जिस तरह
अभी तो वो पहला कदम ही नहीं हो रहा है, अभी तो जांच एजेंसी ने प्रताप सिम्हा को बुलाया ही नहीं है, उनसे मेरे ख्याल से कोई पूछताछ हुई नहीं है जो अब तक हो जाना चाहिए था।
बिल्कुल किया जाएगा, बिल्कुल किया जाएगा, अरे सब होगा। अभी चौबीस, अभी छब्बीस घंटे हुए हैं,
ठीक है, आप आप जो बात कह रही है मैं चर्चा आगे बढ़ाती हूँ।
24 घंटे से अधिक समय हो गया,
कीर्ति आजाद हमारे साथ मौजूद है और
अभी
24 घंटे से अधिक समय हो
जरा कीर्ति भाई से जान लेते हैं। कीर्ति भाई, आपको भी क्या ये विरोधाभास यहां पर नजर आता है कि साहब एक तरफ प्रताप सिम्हा, हालांकि शाजिया इल्मी कह रही है इसको कनेक्ट मत कीजिए, एक तरफ प्रताप सिम्हा हैं, अभी तक उन्हें बुलाया नहीं गया, उनसे कोई पूछताछ नहीं हुई है, और विपक्ष के जो पंद्रह सांसद हैं उनको इस पूरे सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है।
घंटे हुए हैं।
बेनकाब हो जाएंगे।
अगर लेकिन ये सत्ता पक्ष का विरोधाभास है तो फिर क्या विपक्ष के बीच से विरोधाभास ये नजर नहीं आ रहा है कि सुरक्षा में सेंध, मुद्दा इतना गंभीर, सरकार पर हमला, नारेबाजी में गृहमंत्री तक का इस्तीफा, लेकिन जो आरोपी हैं कीर्ति भाई, उन आरोपियों के साथ जबरदस्त हमदर्दी क्यों?
सच्चाई तो यही है।
नहीं, मैं कोई हमदर्दी आरोपियों के साथ नहीं रखता। मैंने 2001 का भी हमला देखा था, मैं उस समय पार्लियामेंट बाहर घूम रहा था जब गोलियां चल रही थी और बम फूट रहे थे। मैंने ये भी देखा जो पार्लियामेंट के अंदर अभी कल हुआ था। मैं इतना सिर्फ कहना चाहता हूं कि यदि महुआ मोइत्रा को एक पासवर्ड के ऊपर राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर, वह भी उन लोगों ने जो पार्लियामेंट के बाहर थे जिन्होंने शिकायत की, उसके ऊपर उनको पार्लियामेंट से एक्सपेल कर दिया गया, क्या यह राष्ट्रीय सुरक्षा नहीं थी? मैं आपको एक रूल्स और प्रोसीजर जो लोकसभा के हैं उसमें नंबर तीन सौ छियासी, three eighty six, three eighty seven, तीन सौ सतासी, थ्री एटी सेवन ए, इसमें साफ लिखा है, स्पष्ट लिखा है कि जो भी सांसद किसी का भी पास बनाएंगे उसकी सारी हरकतों की जिम्मेवारी उस सांसद की लेनी की होगी और उसे लेनी पड़ेगी।
बिल्कुल जी।
मुझे यह बताइए कि उनको क्या इन लोगों के बारे में मालूम नहीं था ये लोग कौन है? क्या ignorance of law is no excuse? कानून नहीं जानते इसलिए आप कहते हैं कि मैं नहीं जानता था इसलिए मैंने मर्डर कर दिया, मुझे फांसी नहीं होनी चाहिए, यह नहीं हो सकता है। आप महुआ मोइत्रा को एक पासवर्ड पर सिर्फ जहां पर क्वेश्चन डाला जाता है, यहां तो देश के पांच सौ तिरालीस लोकसभा के और पांच सौ, तीन सौ पचास, दो सौ पचासी राज्यसभा के सांसद थे और उसके अलावा जो दूसरे लोग थे आप उसके बारे में चर्चा कीजिए।
मेरा एक सवाल है यहाँ पर कीर्ति भाई, मेरा आपसे एक सवाल है, क्योंकि आप महुआ मोइत्रा का यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं, तो महुआ मोइत्रा के समय पर बाकायदा स्पीकर से शिकायत की गई थी, निशिकांत दुबे जो हैं उन्होंने शिकायत की थी।
पार्लियामेंट की सिक्योरिटी तीन लेयर पर होती है। आउटर, आप मुझे
इस मामले में क्या विपक्ष की तरफ से स्पीकर को इस मामले में कोई कंप्लेंट दी गई है? क्लैरिफिकेशन चाह रही थी मैं आपसे।
<laughs> रोमाना जी, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं पड़ती, ये पार्लियामेंट में सामने हुआ, किसने पास बनाया वो भी आपको मालूम है।
बिल्कुल
सांसदों ने कहा, सबने कहा गंभीर मामला है। प्रधानमंत्री ने कहा कि इसको राजनीतिक मत बनाएं, यदि आप किसी के ऊपर एक्शन नहीं लेंगे तो ये राजनीति बनेगी, आपको तुरंत एक्शन लेना चाहिए। सभी सांसद खड़े होकर के जब इस विषय को रख रहे हैं तो प्रत्यक्ष में और अब लिख करके देने की आवश्यकता पड़ेगी क्या? एक आदमी को आप गोली मार दें फिर लिख के देना पड़ेगा साहब कि ये मर गया, इसको गोली लग गया है। कमाल की बात करते हैं आप। तो यह गनीमत समझिए कि अगर ये नौसिखिए मानिए या आप इनको कुछ भी मानिए, आप ये अरे
केस तो दर्ज करवाना पड़ेगा ना, बताना तो पड़ेगा ना कि हत्या कर दी गई है, शिकायत तो करनी पड़ेगी ना, मतलब कोई तो इनिशिएटिव लेना पड़ेगा ना।
ये तो अरे रोमाना जी, रोमाना जी, रोमाना जी, नहीं नहीं, मेरे को बात खत्म करने दीजिए।
मैं मैं जरा सा आप जो बात कह रहे हैं सौरभ मालविया का रुख करती हूँ। सौरभ मालविया जी, यहां पर जो कीर्ति आजाद साहब कह रहे हैं कि साहब प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत क्या है। अच्छा सर 30 सेकंड और ले लीजिए, आप अपनी बात पूरी कर लीजिए, उसके बाद मैं जा रही हूं सौरभ मालविया के पास।
कमाल है यार, क्या करते हैं आप लोग?
30 सेकंड टाइमर ले आइए प्लीज।
नहीं नहीं, आप मुझे बताइए, पार्लियामेंट में आपने खुद देखा, आपके चैनल में चल रहा है, सब कुछ हो रहा है, सब कुछ दिखाई दे रहा है, इसके अंदर शिकायत लिखनी पड़ेगी क्या? अगर ये आदमी गोली मार देते या बम फोड़ देते और वहां छह दस पंद्रह सांसद मर जाते तब भी लिखने की जरूरत पड़ती क्या?
ओके,
कमाल करती है, तो गनीमत है कि सिर्फ इनके पास वो गुब्बा, वो एक कलिस्टर था जिसमें कि पीले रंग का उसमें से धुआं निकला है।
सही।
यदि बम फट जाते और लोग मरते तो क्या लिखने की जरूरत पड़ती?
हम्म, मैं जवाब लेती हूँ सर।
कमाल करती हैं आप।
ABP NEWS आपको रखे आगे।